देख लीजिए फ्रेंड, ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर, ये ब्लाइंड दिवस है यहाँ पर, और ये यंग लोग ब्लाइंड हुए हैं, ये पहले से पैदाइशी ब्लाइंड नहीं थे, अभी हुए हैं ये लोग। ये अपनी जर्नी सुना रहे हैं कैसे हुए, वो ये बोल रहे हैं कि हमको अभी वर्तमान में ही जीना चाहिए, भविष्य का नहीं सोचना चाहिए, भविष्य का पता नहीं हमारे साथ क्या हो जाए, पल में कोई भरोसा नहीं है किसी चीज़ का, ना ही हमको घमंड करना चाहिए कि हमारी बॉडी बहुत अच्छी है कुछ नहीं होगा। बट आजकल ऐसा खान पान है कि हम लोग कुछ नहीं बोल सकते, कितनी सारी बीमारियां लोगों को लग रही हैं, बहुत गंभीर गंभीर बीमारियां लग रही हैं। और इतने जो ये लोग हैं, जितने भी हैं, ये लोग व्हील चेयर पर बैठे सब गंभीर बीमारियों से पीड़ित हैं और सब लोग यंग ही दिख रहे थे जितने भी थे। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कैप्चर कर लिया था, मुझसे रहा नहीं गया, बहुत लोग कैप्चर कर रहे थे यहाँ पर और इनको प्रोत्साहित भी कर रहे थे और ये अपनी जर्नी भी सुना रहे थे। आप देख सकते हैं ये अपनी जर्नी सुना रहे हैं, क्योंकि शोर काफ़ी हो रहा था तो मैंने यहाँ पर ओरिजिनल वॉइस को म्यूट कर दिया है।
शाम का वक्त है फ्रेंड और बज रहे हैं शाम के सात और मैं कर रही हूँ खाने की तैयारी। खाने में आज हमारे घर बनेगा पावभाजी, तो पावभाजी की मैंने तैयारी कर ली है और मॉर्निंग की भी तैयारी करना पड़ता मैं, क्योंकि दो दिन से हॉस्पिटल जा रही हूँ, कल भी गई थी और आज भी गई थी हॉस्पिटल। आज मुझे रिपोर्ट लेना था, एक्सरा भी लिखा है डॉक्टर ने इसका, ये लेफ्ट हैंड का, शायद ऐसे कट कट भी की भी आवाज़ आ रही हो सकता है कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम हो। और नीरो के लिए भी बोला है, जो मेरा स्वाद चला गया, एक साल हो गए मेरा स्वाद जाए तो स्वाद बिल्कुल भी नहीं आता खाने में, इसलिए तो कल भी मुझे जाना है, तो कल भी काफ़ी टाइम हो जाएगा। और कल भी मैं गई थी, हमारे यहाँ एम्स में काफ़ी टाइम लगता है, दिल्ली एम्स से तो मतलब फिर भी अच्छा है हमारे यहाँ पर, एक दिन में हमारे जितने भी मतलब प्रॉब्लम होती है सॉल्व हो जाती है। तो चलिए पावभाजी की सामग्री मैं आपको बता देती हूँ क्या क्या बना रही हूँ। ये देखिए यहाँ पर टमाटर लिए हैं मैंने और ये सब्जी के लिए लिए मैंने, और ये गाजर लिए है, यहाँ पर आलू लिए हैं, ये मटर है और ये फूल गोभी है। इन सबको मैं पहले पका लूँगी, मटर को और गोभी को। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे क्या करूँगी, मैं कैसे बनाऊँगी। और ये शिमला मिर्ची लिए हैं मैंने, बाद में ये डालूंगी मैं जब सब्जी बनाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड लेट्स गो, बनाते हैं पावभाजी। छोटा वाला ट्राइपॉड टूटा है जब से बड़ी दिक्कत होती है मुझे।
ब्लॉग बनाने में। ये खाने वाला सूट करने में तो बहुत ज़्यादा ही दिक्कत होती है। सोचा चलो पाव भाजी बना रही तो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड, यहाँ पर थोड़ी छन छन की आवाज़ आ रही थी तो मुझे यहाँ पर भी वॉइस ओवर करना पड़ रही है। मैंने कुकर ले लिया, कुकर में थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और ये सब्जियों को मैं अच्छे से पका लूँगी पहले। और यहाँ पर आलू भी मिक्स करनी है और आलू को थोड़ा अच्छे से फ्राई करना हो, उसके बाद ही सारी सब्ज़ियाँ मैं डालूँगी इसमें। और आप देख सकते हैं अच्छे से आलू फ्राई हो गया। अब मैंने गाजर डाल दी इसमें। अब सारी सब्ज़ियाँ धीरे धीरे करके ऐड करती जाऊँगी मैं। एक एक सब्ज़ियाँ मैंने मटर भी ली है, आपको दिखाया है। अभी फ्रेश मटर आ रही तो दिक्कत नहीं है। पाव भाजी मैं पंद्रह बीस दिन में बना लेती हूँ। सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूँगी। इसमें अब एक ग्लास पानी ऐड कर दूँगी मैं और कुकर का ढक्कन बंद करके इसको दो से तीन सीटी तक आपको अच्छे से पकाना है ताकि अच्छे से मुलायम सब्ज़ियाँ हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ये मैंने और तैयारी कर ली है सब्ज़ी के लिए। ये प्याज डालेंगे अब और यहाँ पर शिमला मिर्ची और ये टमाटर। तो चलिए फ्रेंड, लेट्स गो, बनाते हैं पाव भाजी। पाव भाजी और इसको मैंने मथनी से मथ लिया है। जो सब्ज़ी थी वो पक चुकी है और इसको मैंने मथनी से मथ लिया है। ये देखिए बिल्कुल बारीक हो गई है। और यहाँ पे और टमाटर भी काटे हैं मैंने। ये बन चुकी है हमारी पाव भाजी और ये बेटी ने बनाई है पाव भाजी। मैंने सारी चीज़ें आपको दिखा दी थी और इसने ये बना ली है। अब पाव भाजी भी रेडी है, बन के तैयार है। यमी यमी पाव भाजी।
आएगा पागल हो जाओगे। होना चाहते हो? लो खा लो फिर पागल हो जाओ।
मेरे को भी दिखा क्या बना रही वीडियो में?
आ जाइए फ्रेंड, पाव भाजी खा लीजिए आप भी और बताइएगा कैसी बनी पाव भाजी। यदि मेरी पाव भाजी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी हमारी पाव भाजी।